B A B Ed first year students, political science subject paper one unit one हम स्टडी कर रहे थे। हम स्टडी कर रहे थे methods of study traditional and modern, जिसमें हमने कल एक्सपेरिमेंटल मेथड के बारे में स्टडी किया था। आज हम डिडक्टिव मेथड स्टार्ट करेंगे और उसमें हम स्टार्ट करेंगे दार्शनिक पद्धति किसे कहते हैं या फिलोसॉफिकल मेथड क्या होता है और राजनीतिक विज्ञान में इसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है। तो हम देखते हैं कि अभी तक जो हमने पर्यवेक्षणात्मक पद्धति, ऐतिहासिक पद्धति, तुलनात्मक पद्धति और प्रयोगात्मक पद्धति का अध्ययन किया, ये सभी जो पद्धतियाँ थी वो इंडक्टिव मेथड थी। तो इंडक्टिव मेथड के अंतर्गत हमने देखा कि ऐसे तथ्यों से अध्ययन प्रारंभ किया जाता है जिनका स्वरूप या तो ऐतिहासिक होता है, जो प्रयोग, तुलना, निरीक्षण के परिणाम से प्राप्त होते हैं। अब हम जो पढ़ रहे हैं दार्शनिक पद्धति, वो एक डिडक्टिव मेथड है। तो डिडक्टिव मेथड में हम देखते हैं कि डिडक्टिव मेथड क्या होता है कि डिडक्टिव मेथड में किन्हीं सामान्य सिद्धांतों के सत्य होने की कल्पना पहले से ही कर ली जाती है कि कुछ ऐसे सिद्धांत है जो ऑलरेडी सत्य है, ऐसी कल्पना की जाती है और इन सामान्य सिद्धांतों को विशिष्ट परिस्थितियों में क्रियान्वित करके हम इसमें निष्कर्ष निकालते हैं। तो ये सारा हम देखेंगे दार्शनिक पद्धति और अन्य जो सादृश्य पद्धति है और जो वैधानिक पद्धति उसमें भी हम ये देखेंगे कि डिडक्टिव मेथड का यूज किया जाएगा, जिसके अंतर्गत किन्हीं सामान्य सिद्धांतों के सत्य होने की कल्पना पहले से ही कर ली जाती है और वो जो सामान्य सिद्धांत होते हैं उनको विशिष्ट परिस्थितियों में क्रियान्वित किया जाता है और उससे रिजल्ट निकाले जाते हैं। और इस पद्धति में हम देखते हैं कि हम हमेशा जो सामान्य सिद्धांत जो हमारे काल्पनिक रूप में किए गए हैं उनसे कुछ विशिष्ट तथ्यों की ओर हम आगे बढ़ते हैं। तो फिलोसॉफिकल मेथड में भी यही होता है। इस पद्धति के अंतर्गत हम देखते हैं कि दार्शनिक पद्धति अपने प्रतिष्ठित नियमों के प्रकाश में विशेष अवस्थाओं की व्याख्या करती है। दार्शनिक पद्धति राज्य के लक्षण अथवा उद्देश्य के संबंध में कुछ पूर्व निश्चित धारणाओं को लेकर चलती है। जैसे कि डिडक्टिव में होता है कि हम पूर्व कुछ निश्चित कल्पनाओं को पहले से ही जो सामान्य सिद्धांतों को सत्य मान लेते हैं। उसी तरीके से इसी के अंदर ये होता है कि जैसे राज्य के लक्षण और उद्देश्य के संबंध में कुछ पूर्व निश्चित धारणाएं लेकर चले हैं और उसके बाद निश्चित करती है कि उन उद्देश्यों की सिद्धि के लिए किस प्रकार के कानून अधिक उपयुक्त होंगे या कैसी संस्थाएं अधिक उचित होगी। तत्पश्चात ही एक इस आदर्श स्थिति के प्रकाश में विद्यमान कानून और संस्थाओं का मूल्यांकन किया जाता है। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे राजनीतिक चिंतन थे, चिंतक रहे हैं जिन्होंने दार्शनिक पद्धति के पक्ष में या उसको अपनाया है, जैसे प्लेटो ने अपनाया है, Thomas More, Rousseau, Mill, Sidgwick, Bradley, Bosanquet आदि ने इस पद्धति के माध्यम से राजनीतिक विज्ञान में अध्ययन किया है। जैसे कि प्लेटो की जो रिपब्लिक है और जो थॉमस मूर की यूटोपिया है, वो इस पद्धति का बहुत ही एक अनुपम या बहुत ही बढ़िया इसका एग्जाम्पल है कि दार्शनिक पद्धति के माध्यम से उन्होंने अध्ययन कार्य किया। देखिए, प्लेटो द्वारा जैसे दार्शनिक शासक और एक आदर्श राज्य की कल्पना की गई, ये हमने प्लेटो में भी पढ़ा है कि प्लेटो ने एक फिलोसोफर किंग और एक आदर्श राज्य किस तरीके का होना चाहिए, इसकी पहले से ही कल्पना कर ली। और दूसरा जैसे मूर है तो मूर के जो स्वर्गिक राज्य की जो उनकी धारणा थी, वो भी एक तरह से काल्पनिक ही थी। और लॉक के जो प्राकृतिक नियम और प्राकृतिक अधिकार की जो धारणा थी, वो भी, और रूसो का जो सामान्य इच्छा की धारणा का जो प्रतिपादन है, वो भी फिलोसॉफिकल मेथड के आधार पर ही किया गया। तो ये बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल है। और इस सिद्धांत और इस सिद्धांत का विशेष गुण यह है कि इसके द्वारा राजनीतिक चिंतन के चिंतन में आदर्शों का निर्धारण कर राजनीति को नैतिकता के समीप लाने का कार्य किया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अतिरिक्त क्योंकि इस पद्धति में तर्क और विवेक का आश्रय लिया जाता है, अतः यह पद्धति अध्ययनकर्ता की बुद्धि का पर्याप्त विकास भी करती है। और हम अब इसमें सीमाएँ देखेंगे कि दार्शनिक पद्धति की क्या सीमाएँ हैं। देखिए, सीमाएँ में हम देखते हैं कि दार्शनिक पद्धति की सबसे बड़ी सीमा क्या है कि इसकी जो गंभीर त्रुटि यह है कि अनेक बार विचारक इस पद्धति को अपनाकर कल्पना की उड़ान भरते हुए वास्तविकता से संबंध तोड़ देते हैं। इसी कारण उनके द्वारा प्रतिपादित जो विचार है वो व्यवहारिक राजनीति से बहुत ही दूर हो जाता है। एग्जाम्पल जैसे इन्होंने दिया है, प्लेटो ने जो अपना ग्रंथ लिखा था रिपब्लिक, और मूर के द्वारा लिखा गया ग्रंथ यूटोपिया में ऐसे आदर्श राज्यों का चित्रण किया गया है जिनका इतिहास और मानव स्वभाव के तथ्यों से तनिक भी संबंध नहीं है। तो इन्होंने एग्जाम्पल बताया है कि जो दार्शनिक पद्धति है, जब भी इसका उपयोग किया गया है तो जहाँ हम ये मानते हैं कि दार्शनिक पद्धति जो एक डिडक्टिव मेथड है, तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि पहले से ही हम क्या करते हैं कि एक तरीके से जो सामान्य सिद्धांत के सत्य होने की हम कल्पना कर लेते हैं। लेकिन जहाँ हमने ये कल्पना की है तो ये कल्पना इस तरीके से हो गई कि वास्तविकता से बिल्कुल ही दूर हो गई। इसका एग्जाम्पल रिपब्लिक में देखा जा सकता है, इसका एग्जाम्पल यूटोपिया में देखा जा सकता है कि जो इतिहास और जो मानव स्वभाव के तथ्य हैं वो तनिक भी आपस में नहीं संबंध रखते हैं।
तो ये इसकी त्रुटि हो गई और यह पद्धति कोरे सैद्धांतिक है और जिनका तथ्यों से कोई लेना देना नहीं है। तो क्योंकि सैद्धांतिक पद्धति है तो हम देखते हैं क्योंकि ये वास्तविक आंकड़ों पर आधारित नहीं है, तथ्यों से कोई संबंध नहीं रखती है तो क्यों इसलिए इसकी व्यवहारिकता भी बहुत ही कम है। सावधानी क्या रखी जानी चाहिए? जब भी हम, जब भी कोई राजनीतिक अध्ययन करता है, इसका उपयोग करें, वो ये सावधानी रखे कि इसकी यह सावधानी रखी जाए कि इस उपयुक्त त्रुटि के बावजूद दार्शनिक पद्धति की सीमित रूप से अपनाना लगभग अनिवार्य है। और यह सत्य है कि हमारा मुख्य लक्ष्य है आदर्श राज्य की स्थापना आदर्श राज्य की, आदर्श राज्य की प्राप्ति है। किंतु ऐसा कर, करते समय हमें यथासंभव क्या होना चाहिए और क्या हो सकता है, इसके साथ समन्वय रखना चाहिए। तो इस, इन दो कॉन्सेप्ट पे ज़रूर विचार करना चाहिए और उसके बाद में ही इसका अच्छी तरीके से भली भांति हम उपयोग कर सकते हैं। तब तो हमारे लिए दार्शनिक पद्धति जो है वो उपयोगी साबित होगी। आगे हम डिडक्टिव मेथड का दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, एनालॉजिकल मेथड। देखिए, गिल क्राइस्ट ने जो है सादृश्य पद्धति की बहुत ही अच्छी तरीके से विस्तृत विवेचना की है और इस पद्धति का व्यापक प्रयोग जो है वो ब्लंटशली और हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा किया गया। देखिए, स्पेंसर ने इस पद्धति को अपनाते हुए राज्य और मानव शरीर के बीच कितने भी सादृश्य ढूंढे और इन सादृश्यों के आधार पर अपने एक सावयव सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो जब भी अपन बात करते हैं एनालॉजिकल मेथड की, तो एनालॉजिकल के अंतर्गत हम देखते हैं कि स्पेंसर ने जिस तरीके से राज्य और मानव शरीर इन दोनों को कंपेयर किया आपस में और बहुत से सादृश्य ढूंढे कि सिमिलरिटी कैसी कैसी होती है, तो उसको एक एग्जाम्पल के रूप में सेट करते हुए उन्होंने एक सिद्धांत निकाला, वो था सावयव सिद्धांत, इसका प्रतिपादन किया। राजनीतिक विज्ञान में भी यह पद्धति बहुत उपयोगी है, लेकिन सादृश्य को एक रूपता की सीमा तक नहीं पहुंचा दिया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त जैसा कि डॉक्टर आशीर्वादन ने कहा है कि इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि सादृश्य प्रमाण नहीं है, यह तो एक संभावना का सूचक मात्र है, निश्चितता नहीं, इसलिए सादृश्य एक बहुत अधिक भरोसा नहीं किया जा सकता। देखिए, जिस तरीके से हर्बर्ट स्पेंसर ने राज्य की और मानव शरीर की आपस के बीच में जो सादृश्य ढूंढे, तो इस तरीके से जो भी सादृश्य ढूंढे जाए वो प्रमाणिक होने चाहिए। लेकिन क्या होता है कि कई बार जो सादृश्य ढूंढे जाते हैं वो एक संभावना का सूचक मात्र रह जाता है, उसमें किसी तरह की कोई निश्चितता नहीं रहती है। तो इस तरीके से अधिक भरोसा हम इस मेथड पर नहीं कर सकते राजनीतिक विज्ञान में। फिर है, हम देखते हैं नेक्स्ट विधि पढ़ेंगे।